हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम करेंगे पाठ चौदह सारंगी बुक बरखा और मेघा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार की बात है, दो सहेलियां थी, एक मुर्गी और एक बत्तख। मुर्गी का नाम था मेघा, बत्तख का नाम था बरखा। उनके तीन तीन बच्चे थे। वे सब मेला देखने दूसरे गांव जा रहे थे। रास्ते में नदी आ गई। मेघा ने कहा, हम नदी कैसे पार करेंगे, हम तो डूब जाएंगे। बरखा ने कहा, हम सब तैर कर नदी पार कर लेंगे। मेघा ने पूछा, वो कैसे? बरखा ने उस सबको पास बुलाया और अपनी जुगत बताई। जुगत मतलब प्लानिंग। सब खुशी से उछल पड़े, हुर्रे! वे सब नदी पार कर गए। और ये कैसे हुआ होगा? बत्तख के बच्चों ने मुर्गी के बच्चे बच्चों को अपनी पीठ पर चढ़ाकर नदी पार करवाई और बत्तख ने अपनी पीठ पर चढ़ाकर मुर्गी को नदी पार करवाई। चलो बच्चों, अब आगे प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। मेघा और बरखा ने बच्चों के साथ नदी कैसे पार की? मेघा और बरखा के बच्चों ने एक दूसरे की सहायता से नदी पार की। मेघा और बरखा के बच्चों ने मेले में क्या-क्या किया होगा? मेघा और बरखा के बच्चों ने मेले में झूले झूले होंगे और तरह-तरह की चीजें खाई होंगी। मेले से घर लौटते समय मेघा और बरखा के बच्चे आपस में क्या बातें कर रहे होंगे? मेघा और बरखा के बच्चे मेले से वापस आते समय मेले की बातें कर रहे होंगे। मेला आपके घर से कितनी दूर लगता है? आप वहां कैसे पहुंचते हैं? तो बच्चों, आपको यहाँ पर बताना है कि मेला आपके घर से दूर कितना लगता है या पास लगता है, तो कितना पास लगता है। तो आप वहां कैसे जाते हैं? रिक्शे से जाते हैं, साइकिल से जाते हैं, या फिर अपनी कार से जाते हैं, या बस से जाते हैं, या पैदल जाते हैं, ये आप बताएंगे।
नेक्स्ट है, नीचे दिए गए चित्र को देखिए और गिनकर बताइए कि मुर्गी और बत्तख के कितने कितने बच्चे हैं। तो बच्चों, यहाँ छोटी छोटी चोंच वाले ये मुर्गी के बच्चे हैं। एक, दो, तीन। मुर्गी के बच्चे तीन हैं। और ये बच्चा बत्तख के बच्चे हैं। ये हैं एक, दो, तीन। बत्तख के बच्चे भी तीन ही हैं। यहाँ पे हमारा ये पाठ खत्म होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.